हाय गाइस, मैं हूं आपका होस्ट इशफाक और आप देख रहे हो आपकी अपनी YouTube channel Jk Job Updates. Guys, यहां पे मैं आपको एक इंपॉर्टेंट अपडेट देने जा रहा हूं। आप जानते ही हो, रिसेंटली मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें मैंने आपको बताया था J&K यूटी में 800 सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज आने वाली है। J&K यूटी में 800 सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज फिल होने जा रही है जेकेपी में, जम्मू एंड कश्मीर पुलिस डिपार्टमेंट में। उन वैकेंसीज़ को लेकर गाइज एक इंपॉर्टेंट अपडेट आई है जो कि निकाली है government of Jammu and Kashmir home department ने। होम डिपार्टमेंट ने एक नोटिफिकेशन इशू की है एंड इस नोटिफिकेशन में इन्होंने सब इंस्पेक्टर वैकेंसीज के बारे में क्या कहा है वो हम जान लेते हैं। गाइज ये ऑफिशियल अपडेट है, इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, वीडियो को आप एंड तक वॉच करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, अगर आप हमारे सब्सक्राइबर होंगे तो मैंने कुछ दिन पहले ही वीडियो पोस्ट किया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि इस बार जो एसआई की वैकेंसीज आएंगी उनका एग्ज़ाम पुलिस डिपार्टमेंट कंडक्ट नहीं करेगा। पहले क्या होता था, जब एसआई की वैकेंसीज आती थी या कांस्टेबल की वैकेंसीज आती थी तो जम्मू एंड कश्मीर पुलिस डिपार्टमेंट खुद एग्ज़ाम कंडक्ट करता था, खुद फिजिकल टेस्ट कैंडिडेट्स का करता था। बट मैंने आपको बताया था इस बार ऐसा नहीं होगा, इस बार JKSSB आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करेगा। एंड वही चीज़ें यहाँ पे होम डिपार्टमेंट ने भी बताई है। यहाँ पे आप देख सकते हो इस बार जो एसआई की वैकेंसीज आएंगी उनका एग्ज़ाम JKSSB कंडक्ट करेगा। जब JKSSB को वैकेंसीज रेफर होंगी तो JKSSB ही एडवर्टीजमेंट नोटिफिकेशन नंबर निकालेगा। इन वैकेंसीज की JKSSB ही रिटन एग्जाम कंडक्ट करेगा, JKSSB ही कैंडिडेट से एप्लीकेशन फॉर्म लेगा एंड JKSSB ही रिटन एग्जाम के बाद कैंडिडेट्स का जो फिजिकल टेस्ट वगैरह है वो कंडक्ट करेगा। यानी पूरी जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो JKSSB संभालेगी एंड साथ ही में होम डिपार्टमेंट भी इनके साथ रहेगा। उसके बाद यहाँ पे अगर हम नीचे आए गाइस, यहाँ पे सिलेबस के बारे में, ठीक है, क्वेश्चन पेपर के बारे में होम डिपार्टमेंट ने बताया है कि सिलेबस किस तरह का हो सकता है जो एसआई की वैकेंसीज आने वाली है। यहाँ पे अगर हम देखें, यहाँ पे इन्होंने जनरल अवेयरनेस, जनरल नॉलेज, ये चीज़ें मेंशन की है, knowledge of elementary mathematics, understanding and usage of IT। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है analytical aptitude, ability to observe and distinguish patterns, basic knowledge in English। ये सब गाइज इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है कि क्वेश्चन पेपर में ये चीज़ें कैंडिडेट से पूछी जाएंगी। जो ऑफिशियल सिलेबस है गाइज वो JKSSB detailed syllabus out करेगा। जैसे ही JKSSB को वैकेंसीज रेफर होंगी उसके बाद JKSSB नोटिफिकेशन आउट करने के बाद JKSSB सेपरेटली सिलेबस भी आउट करेगा, डिटेल्ड सिलेबस। उसके बाद यहाँ पे अगर हम नीचे आए मज़ीद, यहाँ पे इन्होंने हाइट के बारे में मेंशन किया है, हाइट क्या होनी चाहिए मेल कैंडिडेट्स की, फीमेल कैंडिडेट्स की 5.6 मिनिमम हाइट होनी चाहिए कैंडिडेट मेल कैंडिडेट्स की। तो ये वही पुराना ही है, इसमें कोई चेंज नहीं है। चेंज क्या है वो हम नीचे आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो जो आपका रेस होगी, जो रन होगी वो होगी मेल कैंडिडेट्स के लिए लॉन्ग रेस 1600 मीटर्स की। इसके लिए आपको साढ़े छः मिनट दिए जाएंगे, six minutes and thirty seconds.
आपको रेस कंप्लीट करने के लिए दिए जाएंगे एंड पुशअप्स आपको करने होंगे। ये मेल कैंडिडेट्स के लिए है twenty pushups and one up down का, ठीक है, वन अप डाउन ये एक ही काउंट किया जाएगा, ठीक है, यानी फोर्टी आपको करने होंगे अप डाउन करके, ट्वेंटी पुशअप्स आपको करने होंगे, अप डाउन कंसिडर एक ही किया जाएगा, काउंट एक ही किया जाएगा। उसके बाद अगर हम फीमेल कैंडिडेट्स की बात करें तो उन्हें खाली वन थाउजेंड मीटर्स की रेस करनी होगी साढ़े छः मिनट्स में एंड साथ ही में शॉर्ट पुट फोर के जी का, ठीक है, एक बॉल होता है आयरन का, ये फीमेल कैंडिडेट्स को साढ़े चार फीट दूर डालनी होती है। इसके लिए इन्हें तीन ये जो चांसेस दिए जाते हैं, तीन टर्न्स दिए जाते हैं साढ़े चौदह फुट दूर बॉल को डालने के लिए। तो उसके बाद अगर हम यहाँ पे नीचे आए मज़ीद, यहाँ पे इन्होंने क्या मेंशन किया है वो हम जान लेते हैं। जी हाँ गाइस, क्वालिफ़िकेशन के बारे में, क्वालिफ़िकेशन क्या होनी चाहिए। यहाँ पे मैंने आपको इससे पहले भी बताया था, सिंपली जो भी कैंडिडेट ग्रेजुएट होंगे वो एलिजिबल है, वो अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आपकी ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में क्यों ना हो, जो भी ग्रेजुएट है वो एलिजिबल है। उसके बाद next candidate should be domicile of union territory of Jammu and Kashmir. जो भी कैंडिडेट डोमिसाइल होंगे जे एंड के यूटी के, खाली वही अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम एज की बात करें तो यहाँ पे इन्होंने एज जो मेंशन की है eighteen to twenty eight years, eighteen to twenty eight Jin candidates की एज होगी वो अप्लाई कर सकते हैं। रिसेंटली कैंडिडेट्स ने जो मैंने इससे पहले वीडियो पोस्ट किया था, कैंडिडेट्स की मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स उस वीडियो पे भी रिसीव हुई थी कि एज इसमें बढ़नी चाहिए, ठीक है, अपर एज लिमिट इसमें बढ़ना चाहिए, ट्वेंटी एट से थर्टी होना चाहिए। तो फिलहाल होम डिपार्टमेंट की तरफ से यही नोटिफिकेशन आई है, जो एज क्राइटेरिया होगा वो होगा एटीन से लेकर ट्वेंटी एट अपर एज लिमिट रहेगा। अब देखते हैं आगे क्या होता है, क्योंकि कैंडिडेट्स भी चुप रहने वाले नहीं हैं। आप एक कैंपेन चलाइए सोशल मीडिया पे एंड इंशाल्लाह सून ये चेंज होगा, एज रिलैक्सेशन यहाँ पे कैंडिडेट्स को मिलनी चाहिए। तो ये थी गाइस अपडेट जो एसआई की वैकेंसीज आने वाली है उनको लेकर। एंड गाइस वेरी सून आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगी सब इंस्पेक्टर वैकेंसीज़ की जो JKSSB आउट करेगा। एंड रिटन एग्ज़ाम की अगर हम बात करें तो आपका जो रिटन एग्ज़ाम है वो नेक्स्ट ईयर होगा। फिलहाल वैकेंसीज JKSSB को रेफर होंगी, JKSSB नोटिफिकेशन आउट करेगा, फॉर्म लेगा कैंडिडेट्स से, सिलेबस आउट करेगा एंड कैंडिडेट्स प्रेपरेशन स्टार्ट करेंगे। गाइस ये थी एक इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर मुझे फर्दर कोई भी अपडेट मिली इन वैकेंसीज को लेकर तो मैं अकॉर्डिंगली आपके साथ शेयर करूंगा। आपको क्या करना है, अगर आप में से कोई फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना, ठीक है, बेल आइकन को लाजमी से प्रेस करना। उससे क्या होगा, जो भी हम फ्यूचर में वीडियोज़ अपलोड करेंगे यूट्यूब आपको उनकी नोटिफिकेशन सेंड करता रहेगा। एंड ये जो नोटिफिकेशन होम डिपार्टमेंट ने निकाली है ये मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram Channel की लिंक मिलेगी, वहाँ पे आप ज्वाइन हो जाइए एंड वहाँ से आप इजीली से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो एंड खुद भी आप इसे रीड कर सकते हो। एंड हमारे चैनल पे गाइस जो भी अपलोड होता है वो ऑफिशियल होता है, कोई भी फेक वीडियो हमारे चैनल पे पोस्ट नहीं होता है। तो ऑफिशियल अपडेट्स के लिए गाइस सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ज़रूर करना, ज़रूर करना, ठीक है, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। Okay, thanks.